गूढ इबनिंग अस्टुडेन्स आज हम लोग पॉलीनोमियल्स का रिमेनिंग कोस्टेन को करेंगे तो आईए आज हम लोग polynomials पे आते हैं सर जो remaining question था उसको discuss करते हैं तो देखिए आपके screen पे question है question number four पिछले lecture में हमने question number three तक discuss किया था आज हम question number four पे आएने question number four आप अच्छे से read किजिए same step का question हम लोग किये थे सर सिर्फ यहाँ पे degree four है यहाँ दिये हुए if the two zeros of our polynomials are आपका zeros थोड़ा नीचे लिखा हुआ two plus minus root three it means two zeros है सर plus minus का मतलब एक plus में है सर एक minus में तो कितना zeros find करना है question में उसके बार लिखा find other zeros तो आपको concept के form में हम बताये थे जितना degree होता है it means यहाँ degree four है न यह polynomials है जो degree four का सर तो इसमें maximum कितना zero होगा जितना degree है सर उतना zero maximum तो at most अगर zero निकलेगा तो कितना निकलेगा four zeros निकलेगा सर दो zeros आपका given है दो zeros find करना तो आईए इस question पर आते हैं कि सर question कैसे solve होगा पहले आप question को note कर लिजिए question है polynomials px is equal to हमने ले लिया है सर लिख दिया है यही आपका polynomials दिया हुआ है degree four का है सर क्योंकि maximum power four है तो यह degree four का polynomials है और दो zeros given है zeros given है कितना given है two plus minus root three है सर इसका मतलब अगर इसको लिखना चाहें तो two plus root three और two minus root three और zeros यही दो zeros है सर इसको plus minus में एक साथ लिख दिया है तो यहाँ पे zeros के बारे में हमने लिखा है two plus root three और two minus three और zeros दो zeros given है और आपसे पूछ रहा find the other zeros तो इस टाइप का question हमने आपको करवाय था इसमें क्या करते हैं यह जो दोनो zeros है उसको हम लोग late करेंगे it means x is equal to two plus root three यह zeros का मतलब क्या है सर हम बोल रहें यह भी zeros है और यह भी zeros है it means यहाँ x is equal to क्यों late कि है कि अगर इस polynomial में x के place पे इसको put करेंगे तो यह polynomial क्या हो जाएगा zero हो जाएगा जहाँ जहाँ x है वहाँ two plus root three put करेंगे सर तो हमारा polynomial का value क्या कर देगा zeros कर देगा इसलिए यह दोनों को बोला है कि आर्दा zero तो एक वार x is equal to इसको मानेंगे और एक वार x is equal to इसको मानेंगे यह दोनो zeros है अब क्या करेंगे इस दोनों को क्या करेंगे इधर ले आएंगे तो क्या हो जागा x minus two plus root three is equal to zero ऐसा हम लिख सकते है x minus देखे ब्रैकेट में लिखें plus minus two plus root three को क्योंकि जैसे ही equal to के इधर आएगा तो दोनो positive है सर दोनो negative हो जाएगा तो इस form में लिखें यहाँ भी x minus two minus root three जो है same ही रह गया क्योंकि ब्रैकेट में है अब जैसे ही equal to zero किये यह दोनों क्या बन गया सर यह दोनों factor हो गया क्या हो गया factor factor का मतलब आपको पता है हम बताए है कि factor का मतलब होता है कि वो क्या करता है उस polynomial को divide करता है अगर बोल देंगें कि यह factor है इस polynomial का तो factor का मतलब ही होता है कि जो divisible होगा तभी factor होगा जैसा कि हम basic आपको पहले भी बता चुके है कि अगर 12 का factor पुछेगा सर तो 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 6 है, 12 है यह सारा factor है सर तो इसमें से किसी भी एक number को आप चूज़ कीज़े देखिए इसको divide कर रहा है कि नहीं कोई भी एक number ले लिज़े सारा number divisible होगा divide करेगा इसको सेम उसी तरीका से यह एक factor है इसको divide करेगा अब यहाँ देखिए अगर 3 divide करेगा सर और 4 इसको divide कर रहा तो हम आपको बोलेंगे क्या यह दोनों का product भी divide करेगा सर तो इस दोनों का product जो आएगा वो भी divide करेगा सेम concept यहाँ पे लगाएंगे कि यह भी factor यह भी factor तो यह दोनों का जो product होगा वो भी एक factor होगा सर जो क्या करेगा इसको divide करेगा तो आईए हम यहाँ पे आते हैं यह तो numerical value लेके हम आपको समझा रहे थे इस तरीका के question आप किये हैं आप लिख सकते हैं क्या लिखेंगे कि these and these are the zeros of a given polynomials या are the ऐसे लिखेंगे x minus 2 plus root 3 curly bracket दे देते हैं या आप कॉमा देखें and x minus 2 minus root 3 are are क्या लिखेंगे are the factor are the are the factor of this polynomial इस polynomials का यह दोनों क्या है सर फैक्टर है now तो लिखेंगे कि अगर यह दोनों factor है सर तो यह दोनों का product भी factor होगा it means यह दोनों को into के form में कैसे लिखेंगे x minus 2 plus root 3 और into इसको आप bracket में लिख दीजे ऐसे या ऐसा एक bracket दे दीजे और into x minus 2 minus root 3 यह दोनों को bracket big bracket के अंदर रखें कि अगर यह दोनों factor है सर तो उसका product भी factor होगा तो लिखें now are factor of given polynomial तो बैसिकली यह समझना था कि अगर zeros दिया हुआ है तो उसको कैसे लिखते हैं zeros लिख लिए उसके बाद x is equal to let कि यह यह जिरो है तो x is equal to यह होगा और यह जिरो है तो x के प्लेस पे यह भी रखेंगे तो जिरो कर देगा और यह दोनों का value इधर लाए तो इधर जिरो बच गया यहां भी इसको अगर LHS के तरफ लाएंगे तो इधर remaining जिरो बच गया तो यह जो फॉर्म दिखता है वो दोनों यह क्या होता है यह factor होता सर गिवन पॉलिनोमियल्स का फिर का किया next strip में यह दोनों factor का into कर दिये और लिखे are the factor of given polynomial it means यह दोनों को into करके जो नया factor बनेगा सर वो भी उस पॉलिनोमियल्स का factor होगा तो अब हम क्या करेंगे यह को into करेंगे आप into कर सकते हैं कैसे करेंगे सर पहले तो आप bracket हटा के plus minus change कर लिजिए sign उसके बाद हम लोग उसको formula पे ला सकते हैं जैसे हम लोग करेंगे आगे अब देखिए क्या करेंगे जैसे यह ब्रैकेट हटाईएगा तो यहाँ यह क्या हो जगा है इस तरीखा से इसको लिख सकते हैं एकस है सर एकस माइनस त्थू को एक साथ और माइनस रोट 3 को एक साथ ऐसे यहाँ पे ब्रैकेट को हटाएगे सर तो आप देखिएगा क्या होगा यह तो माइनस होगा सर लेकिन यह माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा It means x-2 तो मेरा same हो गया और bracket हटाएंगे तो ये plus root 3 हो गया अब आप देखिएगा ऐसा करने से हमको एक formula पे आ गया यहां गोर किजिएगा a-b और a-b के format में आ गया अगर इसको a consider करते हैं इसको b consider करते हैं तो a-b into a plus b तो आपको formula पता है a-b into a plus b is equal to क्या होता है a square minus b square होता है तो क्या करेंगे हम next step में x-2 का whole square और minus root 3 का square ये तो a-b का whole square है सर इसको break कर दिजिए a square plus b square minus 2 to the 4x और minus root 3 का square करेंगे सर 3 अब यहां पर x square minus 4x 4 minus 3 कितना हो जगा प्लस 1 तो देखेंगे कि अगर ये दोनों factor को multiply कियें तो हमारा एक नया factor आ गया जो की quadratic equation के form में है इसको क्या बोलेंगे is a factor of given polynomial आप पहले इतना note कर लीजिए उसके बाद आगे के step को हम करेंगे आते हैं इसके बाद हम लोग क्या करेंगे यहां आपका जो दो zeros था उसको into करने के बाद नया जो factor आया वो क्या गया x square minus 4x plus 1 यह क्या है एक factor है न गिवन पॉलिनोमियल्स का अब हम क्या करेंगे सर इस पॉलिनोमियल्स में इससे डिवाइड करेंगे क्योंकि यह factor है तो factor का बतलब क्या होता तो आये इसको हम लोग डिवाइड करते है x square minus 4x plus 1 से डिवाइड करेंगे यह x पे 4 minus 6x q minus 26x square plus 138x minus 35 अब इसको डिवाइड करना है और यहां से जो remaining zeros है उसको find करना है तो देखिए इसको हम लोग आपको डिवाइड करने आता है first जो हमारा element है उसको देखते हैं तो यहां x square सर इस number में कितना से into करें it means first element को देखेंगे कि x square में कितना से into करें sir कि x square x to the power 4 हो जाएगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि अगर x square से into करेंगे sir तो मेरा काम बन जाएगा तो इसका rough आप किजिए कि गलती आप से ना हो इसके लिए आप rough जरूर किजिएगा हम क्या कर रहे हैं x square से into करेंगे तो X to the power 4 तो आएगा सर, साथ में कुछ और लेकर आएगा, 4XQ और प्लस X square, ये form आएगा सर, जैसे ही हमने X square से डिवाइड किया, तो हम लिखेंगे इसको X to the power 4 माइनस 4XQ प्लस X square, इसका काम हो गया, अब हम लोग साइन चेंज करते हैं सर, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस, X to the power 4 प्लस में माइनस में कैंसिल हो गया सर, यहाँ 6XQ निगेटिव है, ये पोजेटिव बन गया, तो 6 में से 4 गया, माइनस 2XQ, प्लस माइनस का आप ध्यान दिजेगा, नहीं तो आपसे गलती हो जाएगा, य आईए माइनस X स्क्वाइर है, तो माइनस 27X स्क्वाइर हो गया सर, फिर आपका क्या है, प्लस 138X माइनस 35 आप लिख सकते हैं, एक साथ को जिकत नहीं है, अब हम हमेशा बोलते हैं कि first term को देखते हुए हम लोग काम करते हैं, यहाँ X स्क्वाइर है, हमको चाहिए माइनस 2XQ, अब आप खुद सोचिए कि इसमें कितना से इंटू करेंगे सर, X स्क्वाइर में, कि मेरा कितना जाएगा, माइनस 2XQ चाहिए, तो 2 से तो पका इंटू करना पड़ेगा, 2 की माइनस 2, माइनस 2X, इट मेंस कि अगर माइनस 2X से इंटू करेंगे, तो मेरा काम बन सिर्फ फर्स टर्म को ही देखना बाकी रिमेनिंग जो आएगा हम लोग नोट कर लेंगे तो फर्स टर्म मैच कर गया फिर माइनस इंटू माइनस प्लस 428 x इंटू x x square plus minus minus 2x हो गया तो हमारा यह आया इरफ वर्क आप किजिएगा ऐसा नहीं कि कभी कभी क्या होता हम लोग दिमाग में ही कल्कुलेशन करते हैं और एक भी डेटा अगर मिस करते हैं तो आपको मैठ है सर इसमें 0 भी मिल जाएगा तो आप इसका ध्यान रखेगा 2x q plus 8x square minus 2x यही है ना अब इसका काम खटम इसको मिडा दिये अब यहाँ पर क्या करते हैं सर साइन चेंज करते हैं लास्ट में minus है तो plus plus है तो minus minus है तो plus आप देखिए कि यह दोनों से में सर कैंसिल हो जाएगा यहाँ sign minus है यह भी sign minus हो गया जब दोनों का sign सेम हो सर तो add होता है और जो sign रहता है वही sign लिखाता है it means minus का sign होगा और यह कितना हो जगा 27 plus 8 35 हो जगा तो minus 35x square और यहाँ यह minus यह plus में सर यह भी plus में हो गया दोनों add हो गया 138 plus 240x हो गया सर माइनस 35 जो था उसका sign उसमें चेंज नहीं होगा कि minus 35 x square हो जागा सर तो काफी easy है यहाँ पर लिखेने थे यहाँ पर कितना कितना वार में लाए थे minus 2x इधर भी लिखते जाएंगे और यहाँ minus 35 से into करेंगे न कि plus से minus 35 से करेंगे सर it means minus 35 में x square minus 4x plus 1 से into किजिए minus 35x square और minus minus plus 54020 43012 140 हो जागा 140x minus minus plus हो गया और plus minus minus 35 तो आप देखिएगा गार किजिएगा कि same ही चीज नीचे है सर minus 35x square 140x minus 35 it means अगर minus 35 से multiply किए तो same चीज आगया हमारा minus 35x square plus 140x और minus 35 क्या करते हैं सर last में sign change करते हैं आप sign change कर दीजिए minus है plus plus है minus minus है plus अब देखिएगा same ही में plus minus में ये भी चैंसिल ये भी सेम ही में plus minus है ये भी चैंसिल ये भी चैंसिल आपका zero ये clear भी हो गया क्योंकि हमने आपको starting में ही बोला था कि दो factor है उसका भी factor होगा ये चेक भी होगया सर फैक्टर का मतलब remainder 0 आना चाहिए अगर divide करेंगे तो 0 आ रहा है तो मेरा काम कहां से है अभी दो 0 और निकालना है तो अब हम लोग क्या करेंगे division algorithm आप पढ़ें division algorithm में क्या था dividend is equal to divisor into quotient plus remainder तो यहाँ पे dividend क्या है सर हमारा ये है ये जो बड़ा सा लिखा हुआ है इट मेंस degree 4 का जो है ये हमारा dividend है divisor हमारा ये है तो divisor into quotient plus remainder तो remainder तो 0 है सर इट मेंस this is equal to आप लिख सकते है x to the power 4 minus 6 x q minus 26 x square plus 138 x minus 35 is equal to क्या हो जेगा हम लोग लिख लेंगे इसको this into this हाना इट मेंस divisor into quotient divisor हमारा है x square minus 4 x plus 1 है और into में क्या होगा x square minus 2 x minus 35 तो हमको 2 zeros और find करना है क्या find करना है 2 zeros तो किस से आएगा सर ये तो पहले से ये दो फैक्टर था उसी से ये आया है तो ये तो इस से तो हम लोग का zeros आ चुका है सर वो zeros को into करके ला है जो नया पार्ट है आपका ये वला है x square minus 2 x minus 35 इसको अब break करेंगे और यहां से 2 zeros लाएंगे क्योंकि ये तो अल्रेडी जो 2 zeros था उसी को into करके ला है तो जो next जो remaining zeros है तो लिखेंगे now quotient of 2 factorize तो हम लोग अब किसको factorize करेंगे सर now x square minus 2 x minus 35 इसको factor के format में तोड़ेंगे और यहां से remaining zero लाएंगे तो आप देखिए आपको तोड़ने के लिए हम सिखाये थे कि क्या करते हैं इसका first और इसका last turn को into करते हैं तो plus into minus minus 35 x square हो जागा यह minus so कर दिया कि जो अब आपका middle term होगा सर एक plus में होगा एक minus में होगा पक्का it means एक plus और एक minus तो कितना होगा सर हमको चाहिए minus 2x अब 35 पे focus करना है कि इसको किस number में break करें तो अगर minus 7 into 5 करेंगे तो minus 7 into 5 minus 35 भी हो जाएगा और minus 7 plus 5 करेंगे तो मेरा minus 2 भी देदेगा जो की चाहिए अब आप बोलेगा कि minus 5 into 7 क्यों ने किया सर अगर minus 5 into 7 करेंगे तो जब subtract करेंगे तो हमारा यहाँ value positive आ जगा तो यह भी दोर करना है कि negative किसको रखना है 7 को negative बनाना है या 5 को तो 7 को इसलिए बनाए कि minus 7 plus 5 करेंगे तो मेरा minus 2 देदेगा तो हम into किस फॉर्म में करेंगे minus 7 और 5 में तो जो इसको split करेंगे तो x square minus 7 x plus 5 x minus 35 last term होगा सिर्फ middle term को split करते हैं अब यह दोनों में common लेंगे x common लेंगे यह दोनों में तो x minus 7 plus 5 common लेंगे तो x minus 7 एक hint भी है जो यहाँ common आना चाहिए वही यहाँ भी आना चाहिए अना अब यह देखेंगे यह दो टर्म हैं हमारे पास plus minus are separate दोनों में x minus 7 common लेंगे तो इधर बच गिया x और इधर बच गिया 5 तो यहाँ से दो फैक्टर और आ गया क्या क्या आ गया x minus 7 और x plus 5 तो हम लोग लिख सकते हैं कि the value of this हाना और zeros आपको इस तरीक से सिखाये थे कि हम लोग कैसे zeros निकालते हैं यह zeros करने के लिए x minus 7 is equal to zero करेंगे तो x is equal to 7 और दूसरे में एक बार इसको zeros करेंगे क्यों करेंगे zero sir क्योंकि zeros करेंगे na coefficient it means factor होने का मतलब क्या है वो value जो polynomials को zero कर दे तो चाहें यह zero होगा यह यह zero होगा तो आपके question में दो zeros given था कौन-कौन zeros given था sir 2 plus root 3 और 2 minus root 3 तो total zeros यहाँ degree 4 है तो 4 zero होगा कौन-कौन zero होगा जो हम यहाँ पे लिख रहा है एक हो गया zeros एक हो गया 2 plus root 3 second 2 minus root 3 third 7 और last minus 5 यह 4 आपका zeros आ गया यही आपसे पूछ रहा था इस question में कि find other zeros other zeros का मतलब दो तो question में given था sir यह दो आपसे पूछ रहा था 7 और minus 5 आप इसको note कर लेजिए next question पे आते हैं जो कि आपके screen पे है question number 5 इसमें दिया हुआ sir if the polynomials एक polynomials है degree 4 का पुल रहा is divided by another polynomials इट मेंस यहां पे दो polynomials है sir एक जो बड़ा power वाला है इट मेंस जो degree 4 का है उसको बोल रहा कि divide कर रहा कौन अब यसली जो degree कंबला होगा उसी से डिवाइड होगा तो यहां पे degree 2 का है उससे divide क्या जा रहा है divided by another polynomials तो आपको लिख रहा है the remainders come out to be x plus a तो जो आपका remainder आ रहा है sir वो कोई constant number नहीं है वहां पे x plus a के format में आ रहा है और आपसे पूछ रहा है find k and a देखिए k कहां पे है जो आपका degree 2 का polynomials है उसमें k है constant के place पे k यूज किया गया है तो उसका value find करना है और एक a है sir उसका value find करना अना दो चीज एक a है और एक k तो आए हम लोग देखते हैं पहले आप question note कर लेजिए question advance जो polynomials है उसको पहले लिखिए ये दोनो polynomials को लिखिए उसके बाद फिर हम लोग question पर आते हैं देखिए कि ये question बनेगा कैसे सर इस question को कैसे हम लोग solve करेंगे तो question में आपको दे रखा है कि इस polynomials को ये polynomial से divide करते हैं और remainder भी दिया सर लेकिन वो variable के format में दिया है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले इस polynomials को जो degree 4 का है degree 2 के polynomial से divide करेंगे और divide करके जो भी remainder आएगा सर इस remainder को जो question में remainder given है उससे equate करेंगे हमारा answer आ जाएगा तो आईए इसको divide करते हैं divide अराम से करेंगे इसमें कहीं गलती करते हैं तो सबसे पहले x square है हमको x to the power 4 है कितना से into करेंगे सब x square से तो x square से into करेंगे x square minus 2x plus k यहाँ k है वो confuse करेंगा आपको आराम से लिखेंगे x to the power 4 minus 2x q plus k x square यह आएगा into करके तो कितने मार में लगा सर x square वार में लगा तो हो गया यहाँ पे x पे power 4 minus 2x q plus k x square ऐसा हो गया अब अब इसको मिटा देंगे यह rough work था अब यहाँ पे sign को change करेंगे plus है sir minus minus है sir plus plus है minus यह cancel हो जाएगा यहाँ minus 6x q है यहाँ plus 2x q है 6 में से 2 जाएगा sir minus 4x q और यहाँ यहाँ क्या है देखिए यह k x square है यहाँ 16x square है गौर किजिएगा तो इसको कैसे लिखेंगे इसमें हम क्या करेंगे plus का sign दिए और यहाँ plus देदिए और bracket में क्या करेंगे 16 minus k x square को बाहर कर दिए लिख सकते हैं ना 16 minus क्योंकि यह minus में 16 minus k लिख दिए और x square दोनों में है bracket के बाहर लिख दिए क्योंकि यहाँ के था यहाँ constant है तो आप इस तरीका से लिख सकते हैं उसके बाद minus 25x plus 10 लिख दिए हम अब हमारा next focus होगा सर की minus 4x square सर तो यहाँ कितना से into करेंगे कि हमारा काम बनेगा तो एक तो minus 4 से करेंगे ही और x रहेगा तो x cube बरा देगा तो हम minus 4x से multiply करेंगे x square minus 2x plus a में तो देखिए आपका क्या हो जाएगा minus 4x cube minus minus plus 4 to the 8x square plus minus minus 4kx यह हो जाएगा 4kx हो जाएगा तो मेरा जो next term होगा कितना से into किये minus 4x से minus 4x से किये यहाँ x square है यह screen में आपको अब इसको लिखेंगे नीचे minus 4x cube plus 8x square minus 4kx यही है ना जैसे इसका काम होगे सर इसको मिटा देंगे फिर से यहाँ sin जो minus है वो plus हो जाएगा जो plus है minus जो minus है वो plus अब हम देखेंगे सर कि यह दोनों cancel out हो गया plus minus सेम है यहाँ देखिए यह 16 16 minus k है यह plus में सर यह minus में इसको कैसे लिखेंगे 16 minus k में से minus होगा 8 यह होगा ना minus क्योंकि 8 minus में यहाँ ध्यान देजिएगा इसलिए इसको हम बता रहे हैं कि कैसे minus करते हैं यह plus वाला टर में इसको पहले लिख लिए यह 8 minus में minus x square है सर ब्रैकेट के बाहर x square लिख दिए अब यहाँ फिर से आ रहा सर इसमें भी दिक्कत है क्या दिक्कत है यह 25 है यह 4k है क्या है सर 4k तो इसको कैसे लिखेंगे plus minus 25 plus 4k और ब्रैकेट में x लिखेंगे क्योंकि x दोनों में है सर लिख दिए यह negative था इसलिए minus 25 यह positive बन गिया है तो plus 4k और last में लिखेंगे plus 10 अब हम देखेंगे अगर यहाँ पे एक लाइन और हम यहाँ पे solve करते हैं यह क्या होगा 16 minus 8 करेंगे तो इसको direct लिख सकते हैं सर 8 minus k into x square और यहाँ पे कोई changing होगा यहाँ changing नहीं होगा सर क्यों क्योंकि वो आपका negative number है तो यहाँ पे direct लिखेंगे minus 25 plus क्योंकि यह k के साथ है plus 10 तो इसके बाद एक step और हम यहाँ पे कर लिए इसको solve कर लिए अब हमको focus करना है कि x square के साथ क्या चाहिए सर 8 minus k चाहिए it means हमको किसे into करना पड़ेगा x square में कि मेरा 8 minus k x square चाहिए तो 8 minus k से ही आपको into करना पड़ेगा किस में x square minus 2x plus k में ऐसा question generally बहुत कम रहता है जो इस format का आता है अब इससे into करेंगे तो क्या हो जाएगा 8 minus k into x square plus minus minus हो जाएगा यहाँ 2 से into होगा 2 से into होगा तो 8 to just 16 है ना यहाँ पर plus minus minus यह कितना हो जाएगा 8 to just 16 और minus 2x यह होगा ना 2k क्योंकि k है आपका क्या है आपका यह minus minus plus हो जाएगा ज्यान दिजिएगा यह minus minus plus हो जाएगा यह plus minus है ना और plus last में k into k k है ना k into k क्या हो जाएगा k square तो जो हमारा कितने बार में लगा plus 8 minus k 8 minus k times लगाएगे तो कितना हो गया मेरा 8 minus k का तो x square आया ही सर प्लस minus 16 माइनस 16 है ना आप इसको bracket को हटाएगे इट मेंस यहाँ पे plus लेंगे तो यह आप minus में इसको डारेक्ट लिखिए माइनस 16 प्लस 2k होगा 2k होगा 2k into x और प्लस क्या गया सर एट माइनस k है ना सॉरी 8 माइनस k का square है यहाँ पे इट मेंस 8 माइनस k into k से into हो जाएगा यह होगा ना 8 माइनस k माइनस k यह थोड़ा सा confusion किया है क्योंकि 8 माइनस k के साथ आपको into करना तो आप ध्यान दिजेगा एक वार इससे into करेंगे 8 माइनस k को एक वार minus 2 से करेंगे एक वार k से करेंगे तो k से into करेंगे तो k इंटू डारेक्ट लिख दिए 8 माइनस के अब क्या करेंगे सर यहां पर साइन चेंज करेंगे यह प्लस से माइनस प्लस से माइनस प्लस से माइनस तीनों का साइन चेंज हो गया साइन तो चेंज होगा सर ये दोनों कैंसिल होगा बाकी कैंसिल नहीं हो रहा सर हम लोग क्या करेंगे इसको सेम एक्स को बाहर लेंगे और ये दोनों को एक साथ लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे देखिए पहले जो है उसको लिख लेते हैं ब्रैकेट में लिख रहे हैं माइन माइनस का सान्य ध्यान दिजिएगा तो यह माइनस क्या कर देगा माइनस इंटू माइनस यह प्लस हो जागा और माइनस इंटू प्लस माइनस हो जागा तो जो माइनस में हो वह प्लस में जो प्लस में हो माइनस में तो हम यहां पर डारेक्ट लिख रहे हैं प्लस 16 और ये plus minus minus 2k into x ये दोनों को सिर्फ अभी लिखे है अब किसको लिखेंगे सर अब जो हमारा constant term है तो constant term में आपका ये plus है तो plus 10 और ये minus होगे सर तो minus 8 minus k into k लिख दिये अब हम देखेंगे इसको calculate करेंगे इसको calculate करेंगे तो क्या हो जाएगा ये minus 25 plus 16 कितना हो जाएगा minus 9 और 4k में से 2k जाएगा सर तो plus 2k यही होगा न bracket close x हो गया अब यहाँ जो remaining portion है उसको same as लिख देंगे क्योंकि आपका k के साथ है तो 8 minus k into k और last में plus 10 constant को लिख दिये तो यह आपका remainder आ गया अब इसको divide नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपका देखिए x पे power और यहाँ x पे power 2 है न उससे कम power है सर तो अब divide नहीं होगा तो आपका remainder यहीं हो गया अब पहले आप इतना note कर लिजिए उसके बाद फिर हम आगे करेंगे यह अब देखते हैं कि सर इसको आगे solve करेंगे आपके question में given था remainder तो according to question आएंगे जो question में remainder given था सर और यह दोनों को equate करेंगे क्योंकि solve करके remainder यह आया है और question में जो आपका remainder दिया है x तो दोनों को equate करेंगे minus 9 plus 2k into x minus 8 minus k into k plus 10 लिख दिये अब हम क्या करेंगे सर यह भी remainder है और यह भी remainder नेक्स्ट जो अग स्टेप होगा है ना equating equating the coefficient equate करके coefficient को value find करेंगे it means यहाँ पे x का coefficient क्या है सर कुछ नहीं है it means 1 है सर और यहाँ पे आपका यह है तो equate करेंगे coefficient को तो 1 is equal to minus 9 plus 2 के तो minus 9 को इधर ले आएंगे तो क्या हो जागा आपका 10 हो जागा और इधर 2k यहाँ से k is equal to क्या आगया 10 y 2 5 आगया सर k का value find कर लिए एक और value find करना सर क्या a तो constant term क्या है सर मेरा इधर यह है और इधर constant पुछा जाए तो यह पूरा का पूरा आपका constant ही है constant ही है ना क्योंकि k भी आपका constant में आएगा तो फिर लिखेंगे equating constant equating constant term constant term यहाँ पे आप लिख सकते हैं equating the coefficient of x यह clear कर दिया कि x को coefficient को equate किये हैं यहाँ पे equate करेंगे constant term को तो इधर constant term क्या है मारा यह है सर a is equal to इधर minus को ignore मत की चीज़ा यह जो minus है वो साथ में आएगा minus 8 minus k into k plus 10 यह हमारा constant है सर अब आईए इसको solve करेंगे कि कैसे बनेगा सर तो a is equal to k का value देखिए आपको यहाँ आ गया है तो हम क्या करेंगे आप इस k के value को इसको नाम दे दिजे equation 1 put the value of k in equation 1 we get तो क्या मिलेगा सर जैसे ही put करेंगे तो देखिए यहाँ a is equal to minus 8 minus k का value 5 आया है यहाँ जहाँ के है वहाँ 5 कर देजिए 5 plus 10 तो a is equal to minus 8 में से 5 गया कितना हो जाएगा 3 into 5 plus 10 तो a is equal to minus 15 plus 10 minus 5 आ गया सर कितना आ गया minus 5 तो इस तरीका से k और a का value हम लोग find कर लिए आप इसको note कर लिजे तो आज हमारा polynomials chapter complete हुआ next class में अब हम लोग next chapter को continue करेंगे आज के लिए इतना ही काफी है thank you very much